अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ Chuare ka Halwa की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो सर्दी में ज़रूर खानी चाहिए। कमर दर्द के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद होते हैं ये छुआरे। आप वैसे नहीं खा सकते क्योंकि उसमें थोड़ा सा तलखाहट होता है, तो आप इसका हलवा बनाकर खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और फ़ायदेमंद भी बहुत होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। ये मैंने 250 ग्राम छुआरे लिए हैं। छुआरों को हमें कम से कम 2 घंटे के लिए भिगो कर रख देना है क्योंकि ये बहुत हार्ड होते हैं। क्योंकि हमें छुआरों के बीज, बीज निकाल देने हैं और इसके ऊपर जो एक छोटा सा कवर सा टाइप होता है वो निकाल देना है, इसलिए भिगोकर ये बहुत आसानी से निकाले जा सकते हैं। तो आप 2 घंटे के लिए ज़रूर भिगो कर रखें, आसानी से निकलेगा। देखिए ऐसे हमें ऐसे बिल्कुल बीज निकाल देने हैं, ऐसे ऐसे छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं आप और ऐसे भी कर, इतना भी कर सकते हैं, बस इतना भी काफ़ी है। ज़्यादा ना काटें क्योंकि आगे, आगे आप इसका प्रोसीजर देखिए और तो ज़्यादा काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। ये मैंने आधा किलो दूध लिया है। दूध हमारा रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए जब इसमें हम छुआरे मिक्स करें। अभी मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ ही रखा है। जब हमारा दूध रूम टेम्परेचर पर होगा और छुआरे भी रूम टेम्परेचर पर होंगे तो इस तरह से हमारा दूध नहीं फटेगा। अगर दूध गर्म हुआ और छुआरे ठंडे हुए तो दूध फटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो इसलिए आप दोनों को रूम टेम्परेचर पर रखें और इसमें छुआरे डाल दें। छुआरे डालने के बाद गैस की फ्लेम को ऑन करें और इन्हें बहुत अच्छे से उबाल आने तक पकाएं। देखिए ऐसे हमारे दूध में बहुत अच्छे से उबाल आ गया है। इससे हमारे छुआरे और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे और इनके जो तल्खपन होता है वो इस दूध से ही ख़त्म हो जाएगा। अब इन्हें हमें ठंडा करने के लिए रखना है। ये देखिए ठंडे होने के बाद इनकी कंडीशन कुछ ऐसे हो गई है कि छुआरे थोड़े से फूल कर मोटे हो गए हैं क्योंकि इनमें दूध एब्जॉर्ब हो गया है और ये सॉफ्ट भी बहुत अच्छे से हो गए हैं। एक रात के लिए हमें इन्हें ऐसे छोड़ना होगा। अब इन्हें हम ग्राइंडर में डालेंगे और इसके साथ थोड़ा सा दूध हमें डालना है। देखिए ऐसे हमें इन्हें डाल दिया है, ऐसे थोड़ा सा दूध इसमें हमने बचा लिया है और थोड़ा दू-, दूध इसमें हमें डालना है। अब इसे हम थोड़ा दरदरा सा पीसेंगे।
देखिए अभी ये कुछ जगह से रह गए हैं, इसमें बाकी बचा हुआ दूध भी हम इसमें डाल देंगे और इसे दरदरा सा पीस लेना है, बहुत बारीक नहीं करना है। देखिए इस तरह से हमें इसे दरदरा पीस लिया है। सारे छुआरे पिस जाने चाहिए बस। अब एक कढ़ाई में हमने 1/4 cup घी लेना है। देखिए 1/4 cup घी है, ये भरा हुआ है पूरा। अगर हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम बाद में भी डाल सकते हैं। जब घी मेल्ट हो जाए तो इसमें हम एक चम्मच पिसी हुई छोटी इलायची है, ये हरी इलायची यानी वो डाल देंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जब इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तो तब इसमें हम अपने पिसे हुए छुआरे डाल देंगे। स्टार्टिंग में हम घी कम ही डालेंगे, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम बाद में भी डाल सकते हैं। अगर ज़्यादा हो जाए तो फिर वो मसला हो जाता है, क्योंकि हमें एक फ़ायदे की चीज़ तैयार करनी है, सिर्फ अपने टेस्ट को ही नहीं देखना है, इसलिए इसमें आप स्टार्टिंग में घी थोड़ा कम ही रखें। इन्हें बहुत अच्छे से हम भूनेंगे। भुनने में से थोड़ा सा टाइम तो लगता ही है, कोई भी हलवा आप बनाएंगे तो उसकी भुनाई में टाइम लगेगा। देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब इसमें हम 1 टेबलस्पून चीनी डालेंगे, क्योंकि chuare अपने आप में बहुत मीठे होते हैं, इसलिए चीनी भी ज़रा देखभाल करके डालें। 1 टेबलस्पून हमने डाली है, उसे मिक्स किया और 1 टेबलस्पून हमने और डाल दी है, यानी 2 टेबलस्पून हमने इसमें चीनी ऐड की है। अभी ये सही से भुन नहीं पा रहा है क्योंकि इसमें घी की क्वांटिटी थोड़ी कम है। अब इसमें हम एक, देखिए हमारा थोड़ा सा रह गया है भुनने में, तो इसलिए हम इसमें 1 चम्मच घी और डालेंगे। थोड़ा सा ड्राई लग रहा है ना ये, तो इसलिए 1 चम्मच घी डालेंगे इसमें हम, और इसे खूब अच्छे से भून लेंगे। चीनी और घी का कोई मसला नहीं होता, वो थोड़ा सा बाद में भी आप भूनते भूनते डाल सकते हैं टेस्ट करके, कि अगर आपको सूखा लगे तो आप डाल सकते हैं, फीका लगे तो भी आप चीनी इसमें डाल सकते हैं। लेकिन ये chuare ख़ुद मीठे होते हैं तो इसलिए नहीं इतनी चीनी नहीं डलती। अब हमारा हलवा बहुत अच्छे से भुनकर तैयार हो गया है, तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं।
आप Chuare तो वैसे नहीं खा सकते क्योंकि सख्त भी होते हैं बहुत और थोड़ा सा उनमें ना तलखपन भी होता है, तो इसलिए आप का हलवा बनाकर खाइए तो बहुत आपको टेस्टी लगेगा। इंशाल्लाह आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। और अगर आप न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ इसे शेयर करें। सर्दी में बहुत अच्छी और मुफीद चीज़ है ये। ड्राई फ्रूट आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डाल सकते हैं, नहीं भी डालने तो भी इसका टेस्ट पे कोई फ़र्क नहीं आने वाला है। टेस्ट इसका बहुत अच्छा होता है। देखिए कितना टेस्टी हलवा तैयार हो गया है। अब आप ये सोचेंगे कि मैं ख़ुद तारीफ़ कर रही हूँ, लेकिन नहीं, आप बनाकर देखिएगा तो इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। बहुत अच्छी रेसिपी है। और अगर आप इसे निहार मुँह खाएंगे तो कमर के दर्द को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इंशाल्लाह मैं कोई नई रेसिपी लेकर आऊँगी। अल्लाह हाफिज़।